Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस video में हम class 9th का chapter 7 त्रिभुज के exercise 7.4 के question number 1, 2 और 3 इस video में सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हम एक्सरसाइज स्टार्ट करने के पहले कुछ प्रमेय पढ़ लेते हैं, ठीक है, जो कि हमें एक्सरसाइज को सॉल्व करने में हेल्प करेंगी, ठीक है ना। तो आप इन तीनों प्रमेयों को ध्यान से पढ़ेंगे ताकि आप exercise 7.4 के क्वेश्चंस बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएँ। तो चलिए हम सबसे पहले प्रमेय 7.6 को समझ लेते हैं, ठीक है। प्रमेय है, यदि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं असमान हों तो लंबी भुजा के सामने का सम्मुख कोण बड़ा होता है, ठीक है। तो इस प्रमेय के लिए मैंने यहाँ पर एक त्रिभुज बना दिया है, त्रिभुज ए बी सी, ठीक है। और प्रमेय में ये बोला गया है कि किसी भी त्रिभुज में यदि दो भुजाएं असमान हो, ठीक है, जैसे मैं ए बी और ए सी भुजा ले लूँ, है ना, तो ये दोनों भुजाएं क्या है, असमान है। असमान है मतलब बराबर नहीं है, ठीक है। तो लंबी भुजा के सामने का सम्मुख कोण क्या होता है, बड़ा। तो चलिए सबसे पहले तो हम यहाँ पर इस प्रमेय को समझने के लिए इसकी माप दे देते हैं, ठीक है, इस त्रिभुज की भुजाओं की। तो सपोज that ये 4 सेंटीमीटर की भुजा है और ये 3 सेंटीमीटर की है, सपोज कर रहे हैं हम, ठीक है, और ये 5 सेंटीमीटर की है, ठीक है। तो मैं यदि इन दोनों भुजाओं की बात करूं, एसी और बीसी की, ठीक है, तो इन दोनों भुजाओं में जो बड़ी भुजा है या लंबी भुजा है, इसके सामने या सम्मुख कोण क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं बीसी भुजा क्या है इन दोनों भुजाओं में, ठीक है, किन्हीं भी दो भुजाओं की बात करें हम तो एसी भुजा और बीसी भुजा में बीसी भुजा की लंबाई ज़्यादा है, तो इसके सामने का कोण मतलब इसका सम्मुख कोण क्या है, ए, ठीक है, ये कोण क्या होगा, बड़ा, किसकी अपेक्षा, इन दोनों कोणों की अपेक्षा, ठीक है, मतलब इन दोनों कोणों से कोण ए बड़ा होगा। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ कि कोण ए बड़ा होगा कोण बी से और कोण ए बड़ा होगा कोण सी से, ठीक है। I hope ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। कि किसी त्रिभुज की दो भुजाएं क्या हो, असमान हो, तो लंबी भुजा के सामने वाला कोण क्या होता है, बड़ा, ठीक है ना। फिर से सुनिएगा, ये जो लंबी भुजा होती है इसके सामने का कोण क्या होता है, बड़ा होता है। I hope ये प्रमेय आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट प्रमेय समझते हैं। नेक्स्ट प्रमेय है प्रमेय 7.7, ठीक है।
प्रमेय है कि किसी त्रिभुज में बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी या लंबी होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये जो प्रमेय है 7.7, ये 7.6 की क्या है, विलोम है या ऑपोजिट है, ठीक है ना। यहाँ हमने पढ़ा था कि लंबी भुजा का सम्मुख कोण क्या होता है, बड़ा होता है, और यहाँ बोला गया है कि बड़े कोण के सामने की भुजा क्या होती है, बड़ी या लंबी होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पर इन कोणों को सपोज कर लेते हैं कि ये कितनी माप के हैं, ठीक है। तो जैसे मान के चलो ये 100 डिग्री का है, ठीक है, सपोज कर रहे हैं हम, और ये हो जाएगा 50 का, और ये टोटल 180 डिग्री होता है, तो सपोज करो कि ये 30 डिग्री का है, ठीक है। तो ये टोटल हो गया 180 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि सबसे बड़ा कोण क्या है, कोण ए, ठीक है। तो कोण ए के सामने वाली भुजा या सम्मुख जो भुजा है ये क्या होगी, सबसे लंबी या सबसे बड़ी होगी। इसका मतलब ये जो बीसी भुजा है ये सबसे बड़ी भुजा होगी, ठीक है। I hope ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। आप याद रखिएगा क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बीसी भुजा है ये बड़ी होगी, ठीक है, ए बी भुजा से, और बीसी भुजा बड़ी होगी एसी भुजा से, ठीक है। अब हम प्रमेय 7.8 समझ लेते हैं, ठीक है ना। तो इसके अकॉर्डिंग, मतलब इस प्रमेय के अकॉर्डिंग त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है, ठीक है ना। त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है। तो मैंने यहाँ पर एक त्रिभुज बना दिया है, त्रिभुज ए बी सी। तो यहाँ पर देखिए इस त्रिभुज में इस प्रमेय के अकॉर्डिंग किन्हीं भी दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होगा, बड़ा होगा, ठीक है। हम इस त्रिभुज में किन्हीं भी दो भुजाओं को ले सकते हैं, जैसे मैं ले लूँ ए बी प्लस, मतलब हम ये वाली भुजा और ये वाली भुजा ले रहे हैं, ठीक है। ए बी प्लस ए सी का जो योग होगा ये बड़ा होगा, ठीक है। ये I hope इन चिन्हों को तो आप जानते हैं, हम छोटी क्लास से पढ़ते हुए आते हैं, तो I hope ये आपको पता हो, ठीक है। तो ए बी प्लस ए सी का जो योग है ये बड़ा होगा, ठीक है, किससे, बी सी भुजा से, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पर ए बी और ए सी भुजा का योग लिया है, ठीक है। हम किन्हीं भी दो भुजाओं का ले सकते हैं, जैसे हम ए बी और बी सी का भी ले सकते हैं, ठीक है। ए बी धन बी सी का जो योग है वो बड़ा होगा किससे, ए सी भुजा से, या फिर हम बी सी और ए सी भी ले सकते हैं, ठीक है। तो बी सी धन ए सी का जो योग होगा वो बड़ा होगा किससे, ए बी भुजा से। तो हम त्रिभुज के किन्हीं भी दो भुजाओं को ले सकते हैं, और इस प्रमेय के अकॉर्डिंग यही बोला गया है कि त्रिभुज में किन्हीं भी दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है। तो I hope ये तीनों प्रमेय आप लोगों को अच्छे से समझ में आई होंगी, ठीक है। और अब हम इन्हीं प्रमेय की हेल्प से एक्सरसाइज 7.4 के क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 इस video में सॉल्व करेंगे।
चलिए अब हम exercise 7.4 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट सॉल्व कर लेते हैं। देखते हैं कि इसमें हमसे क्या पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन है, दर्शाइए कि समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे लंबी भुजा होती है, ठीक है। तो हमें इस क्वेश्चन में ये दर्शाना है कि जो समकोण त्रिभुज होता है उसमें कर्ण सबसे लंबी भुजा होती है, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में हमें चित्र नहीं दिया गया है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक समकोण त्रिभुज बना लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, जिसमें कोण बी क्या है, समकोण है, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले दिया है में लिख देंगे, ठीक है। सबसे पहले दिया है, फिर जो सिद्ध करना है देन फिर हम इसे सिद्ध करेंगे, ठीक। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ सबसे पहले जो हमें दिया है, ठीक है। समकोण त्रिभुज ए बी सी में कोण बी बराबर कितना, नब्बे अंश है, ठीक है। यहाँ पर है भी लिख देते हैं। अब हमें जो सिद्ध करना है उसे लिख देते हैं, ठीक है। सिद्ध क्या करना है हमें, अब देखिए, ठीक है, त्रिभुज ए बी सी में कर्ण कौन सा है, ठीक है ना। मैं आप लोगों को बता दूं कि जब भी आपको कोई समकोण त्रिभुज दिखे तो जो समकोण वाला एंगल होता है या जो नब्बे अंश वाला एंगल होता है उसके सामने वाली भुजा क्या होती है, कर्ण होती है, ठीक है। मतलब यहाँ पर एसी भुजा क्या है, इस समकोण त्रिभुज का कर्ण है, ठीक है। तो हमें क्या सिद्ध करना है कि कर्ण, हम ब्रैकेट में लिख देते हैं एसी, सबसे लंबी भुजा है। ये चीज हमें सिद्ध करनी है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को क्या करेंगे, सिद्ध करेंगे। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना। हम देखिए यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी में क्या कर सकते हैं, ठीक है। त्रिभुज ए बी सी में हमें पता है कि किसी भी त्रिभुज में जो तीनों कोणों का योग होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। तो वही चीज़ हम यहाँ पर लिख देंगे, कोण ए धन कोण बी धन कोण सी का जो मान होगा वो कितना होगा, 180 अंश। हम रीज़न भी यहाँ दे देंगे, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, ठीक है। ये बात सबको पता होती है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कोण बी का जो मान है वो कितना है, 90 अंश है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, कोण ए धन कोण बी का मान कितना है, 90 अंश, तो हम यहाँ 90 अंश लिख देते हैं, धन कोण सी बराबर क्या हो जाएगा, 180 डिग्री, ठीक है। अब देखिए कोण बी का मान तो हमें पता था इसलिए हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, इसका इधर पक्षांतर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ क्या बचा, कोण ए धन यहाँ पर कोण सी बराबर कितना, 180 डिग्री, ठीक है ना। माइनस कितना, 90 डिग्री, क्यों भाई, क्योंकि हमने 90 डिग्री का क्या किया है, पक्षांतर, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा कोण ए धन कोण सी बराबर कितना, यहाँ से 90 अंश, ठीक है। 180 अंश में से 90 अंश घटाएंगे तो कितना बचेगा, केवल 90 अंश, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है, ठीक है, मैं जो बता रही हूँ उसे आप ध्यान से देखिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए कोण ए और कोण सी दोनों का योग कितना है, 90 अंश के बराबर, ठीक है। फिर से समझिएगा क्योंकि यहीं पर ये क्वेश्चन समझने वाला है, मतलब अगर जिसने इस पॉइंट पे इस क्वेश्चन को समझ लिया ना तो वो इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएगा, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर इन दोनों कोणों का योग कितना है, 90 अंश। इससे सिद्ध ये होता है कि कोण ए और कोण सी दोनों क्या है, न्यून कोण, ठीक है। अब देखिए दोनों का योग मिलाकर 90 अंश हो रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये 90 90 अंश से तो बिल्कुल छोटे हैं, ठीक है ना। अब जो कोण 90 अंश से छोटे होते हैं वो क्या होते हैं, न्यून कोण होते हैं, ठीक है ना। क्या होते हैं, न्यून कोण होते हैं। तो हम बहुत ही आसानी से यहाँ पर लिख सकते हैं, अतः कोण ए का जो मान होगा वो छोटा होगा 90 अंश से। मैंने यहाँ पर जो चीज़ आपको बताई है ना वही चीज़ लिखी है कि कोण ए क्या होगा, न्यून कोण, कोण सी भी क्या होगा, न्यून कोण। इसका मतलब कोण ए और कोण सी दोनों का जो मान है वो 90 अंश से कम होगा, ठीक है। तो उसी चीज़ को मैंने यहाँ पर लिख दिया है। सेम चीज़ कि यहाँ पर कोण सी का भी जो मान होगा वो 90 डिग्री से क्या होगा, छोटा होगा, ठीक है। ये लेस देन का सिंबल है। अब यहाँ पर आगे देखिए, हमें पता है कि ये जो 90 डिग्री है ना, ये 90 डिग्री मतलब कौन सा कोण है, कोण बी है, ठीक है। तो हम 90 डिग्री की जगह क्या लिख सकते हैं, कोण बी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है ना, क्योंकि कोण बी का ही तो मान कितना है, 90 अंश। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं, कोण ए छोटा है कोण बी से, ठीक है। सेम चीज हम यहाँ पर लिख देंगे, तथा कोण सी छोटा है कोण बी से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर 90 अंश की जगह हमने क्या लिख दिया, कोण बी। हम यहाँ पर चाहे तो रीजन भी दे सकते हैं क्योंकि कोण बी इज इक्वल टू कितना, 90 डिग्री, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कोण बी कोण ए से भी बड़ा है और कोण बी कोण सी से भी बड़ा है। इसका मतलब ये हुआ कि इस पूरे त्रिभुज में कोण बी सबसे बड़ा कोण है, ठीक है। फिर से समझिएगा, कोण बी कोण ए से भी बड़ा है और कोण बी कोण सी से भी बड़ा है, मतलब कोण बी इन दोनों कोणों से बड़ा है। मतलब मैं यहाँ पर ये लिख सकती हूँ कि त्रिभुज ए बी सी में कोण बी सबसे बड़ा कोण है, ठीक है। आई होप ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। और अभी अभी मैंने आप लोगों को एक प्रमेय पढ़ाई थी कि किसी भी त्रिभुज में बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, लंबी होती है या बड़ी होती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ, अतः एसी भुजा सबसे लंबी है, ठीक है। रीजन हम यहाँ दे देंगे क्योंकि बड़े कोण की सम्मुख भुजा, ठीक है। प्रमेय के अकॉर्डिंग हमने पढ़ा है ना कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार हमने यहाँ पर कर्ण मतलब एसी भुजा सबसे लंबी भुजा है त्रिभुज एबीसी में, ये बहुत ही आसानी से क्या कर दिया, प्रूफ कर दिया, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। हमने क्या किया, त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज बना लिया, ठीक है। उसमें हम कोई भी एंगल को 90 डिग्री का दे सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि कोण बी को ही हमें 90 डिग्री का रखना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, त्रिभुज एबीसी में तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है, ये लगा देंगे, ठीक है। उससे होगा ये कि दो कोणों का योग 90 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। अब हमें पता है कि यहाँ पर दो कोणों का योग 90 डिग्री आ रहा है, इसका मतलब होगा ये कि ये दोनों कोण क्या होंगे, न्यून कोण। और वही चीज़ हमने यहाँ पर लिख दी, उससे हुआ ये कि कोण बी त्रिभुज एबीसी में सबसे बड़ा कोण सिद्ध हो गया, ठीक है। और हमें पता है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, सबसे लंबी होती है या सबसे बड़ी होती है। इसी चीज़ से हमने, हमें जो सिद्ध करना था कि कर्ण या एसी सबसे लंबी भुजा है, ये हमने प्रूफ कर दिया, ठीक है। I hope question number first आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया है तो प्लीज़ इस video को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू में हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन है, आकृति में त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः बिंदु P और Q तक बढ़ाया गया है, ठीक है। तो पहले हम इतने भाग को समझ लेते हैं। हमें इस क्वेश्चन में आकृति दी गई है और बोला गया है कि त्रिभुज ए बी सी, ठीक है, आप लोगों को त्रिभुज दिख रहा होगा ये वाला, ठीक है, इसमें ये जो ए बी भुजा है इसको P बिंदु तक बढ़ाया गया है और जो ए सी भुजा है इसको Q बिंदु तक बढ़ाया गया है, ठीक है। साथ ही कोण पी बी सी, ठीक है, कोण पी बी सी मतलब ये वाला कोण, ठीक है, ये कोण छोटा है कोण क्यू सी बी से, ठीक है, क्यू सी बी से, मतलब ये वाला कोण जो है छोटा है इस कोण से, मतलब यहाँ पर ये हुआ कि ये वाला कोण बड़ा है और ये वाला कोण छोटा है, ये चीज़ हमको दी गई है, ठीक है। अब हमें दर्शाना है कि एसी भुजा बड़ी है, अब हमें दर्शाना है कि त्रिभुज एबीसी में एसी भुजा बड़ी है एबी भुजा से, ठीक है। हमें क्या दर्शाना है कि एसी भुजा बड़ी है एबी भुजा से, तो हमें जो सिद्ध करना है हम उसको सबसे पहले लिख देते हैं यहाँ पर, सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है? एसी भुजा बड़ी है एबी भुजा से त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, एसी भुजा बड़ी है ए बी भुजा से, ये चीज़ हमें सिद्ध करनी है, ठीक है। अब जो दिया है ना, ये जो दिया है इसी से हम इस क्वेश्चन को प्रूफ करेंगे। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है, और बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, आप ध्यान से देखेंगे तो एक ही बार में बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ जो कि हमें दे रखा है, ठीक है। कोण पी बी सी छोटा है कोण क्यू सी बी से, ठीक है, ये चीज़ हमें दी हुई है। तो देखिए हमें यहाँ पर कोण बी मतलब ये बाहर वाला कोण और ये कोण सी ये वाला कोण दे रखा है, मतलब इनमें संबंध दे रखा है कि ये कोण बड़ा है और ये कोण छोटा है, ठीक है, लेकिन हमें अंतः कोण नहीं दिए गए हैं, ठीक है। अब देखिए हमें एसी भुजा को क्या करना है, बड़ी सिद्ध करना है, किससे, ए बी भुजा से, ठीक है। तो हम यदि किसी तरह इस कोण को क्या कर दें, बड़ा सिद्ध कर दें, तो फिर ये एसी भुजा क्या हो जाएगी, बड़ी, क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक है ना। तो देखिए अब हमें किसी तरह इस कोण को लिखना और यहाँ पर भी इस कोण को लिखना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर समझने वाली बात है कि ये जो पूरा कोण है ना, ये कितना है, 180 डिग्री, ठीक है। ये पूरा कोण यहाँ पर क्या है, 180 डिग्री है ना, क्योंकि हमें पता है एक सीधी लाइन पर जो कोण बनता है वो कितने अंश का बनता है, 180 डिग्री का बनता है। तो सेम सिचुएशन यहाँ पर भी है, ठीक है। अब देखिए हम 180 अंश में से इतने कोण को क्या कर दें, घटा दें, तो फिर ये वाला कोण ही बचेगा ना, सिर्फ इतना कोण, ठीक है। तो हम कोण ए बी सी को लिखने के लिए क्या करेंगे, 180 अंश में से कोण पी बी सी को घटा देंगे तो फिर कोण ए बी सी आ जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान है, आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आई हो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 180 अंश में से घटा देंगे कोण पी बी सी को। अभी यहाँ पर चिन्ह नहीं लगाएंगे, मैं बताती हूँ कि चिन्ह यहाँ पर कैसे लगेगा, ठीक है। अब देखिए सेम चीज़ इस तरफ भी हम करेंगे। यहाँ पर ये टोटल कोण कितने का बनेगा, 180 डिग्री का, ठीक है। अब हम इस पूरे कोण मतलब 180 डिग्री में से सिर्फ इतने कोण को घटा देंगे तो इतना कोण बचेगा, ठीक है। मतलब कोण ए सी बी बचेगा, बिल्कुल बचेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ 180 अंश माइनस कोण क्यू सी बी, ठीक है। इतनी बात तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है ना। हमें कोण ये वाला लिखना था, मतलब कोण ए बी सी और कोण ए सी बी लिखना था, इसलिए हमने 180 डिग्री में से इतने कोण को घटा दिया और 180 डिग्री में से इतने कोण को घटा दिया, ठीक है। अब सबसे समझने वाली जो बात है वो यहाँ पर है, ठीक है। जो इस बात को समझ गया ना वो इस क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से सॉल्व कर पाएगा और उसे क्वेश्चन भी बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर हमें पता है कि कोण पी बी सी मतलब ये वाला कोण छोटा है और ये वाला कोण क्या है, बड़ा है, ठीक है। सपोज करो कि ये 80 डिग्री का है और ये 100 डिग्री का है, ठीक है। ये सपोज कर रहे हैं क्योंकि मुझे यहाँ पर आप लोगों को समझाना है ना, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको मान लिया कि ये छोटा कोण है, ये बड़ा कोण है, तो इसको हमने 80 अंश मान लिया और इसको 100 अंश मान लिया, ठीक है। अब देखिए 180 अंश में से हम कोण पी बी सी मतलब 80 अंश को घटाएंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, 100 अंश बचेगा इस तरफ, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, यहीं पर बात समझने वाली है, बाकी क्वेश्चन तो दो लाइन का है, ठीक है। तो देखिए 180 अंश में से कोण पी बी सी को मैंने माना हुआ 80 अंश, तो यदि हम 180 अंश में से 80 अंश घटाएंगे तो यहाँ पर 100 अंश बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए 180 अंश में से क्यू सी बी मतलब 100 अंश को घटाएंगे तो यहाँ पर कितना बचेगा, 80 अंश, ठीक है। और यहाँ पर कितना बचा, 100 अंश। तो अब क्या होगा कि ये जो साइन है या ये जो चिन्ह है ये क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, ठीक है। मतलब अभी हमने लिखा था कि कोण पी बी सी छोटा है कोण क्यू सी बी से, लेकिन जैसे ही हमने 180 डिग्री में से इन कोणों को घटाया तो अब उल्टा हो गया, ठीक है। ये कोण क्या हो गया, बड़ा, तो मैं साइन यहाँ पर क्या कर दूंगी, चेंज कर दूंगी, ठीक है। ये क्या हो गया, पलट गया, ठीक है। ये कोण पहले छोटा था, इससे अब क्या होगा, जैसे ही हमने 180 अंश में से घटाया तो ये पार्ट ये पूरा क्या हो गया, बड़ा, ठीक है। मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू भी समझाया, आई होप आपको ये बात बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, ठीक है। ये स्टेप जिसने समझ लिया ना उसको क्वेश्चन बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है।
180 अंश में से ये कोण छोटा था, मतलब मैंने 80 अंश माना, ठीक है, तो 180 अंश में से 80 अंश घटाए तो इधर 100 बचा, ठीक है, और यहाँ पर 180 अंश में से 100 अंश घटाए तो 80 अंश बचा। तो 100 बड़ा है कि 80 बड़ा है? 100 बड़ा है ना, इसलिए यहाँ पर जो बड़ा का सिंबल या चिन्ह है वो इस तरफ हो गया, ठीक है। अब देखिए 180 अंश में से कोण पीबीसी को हमने घटाया तो कौन सा कोण बचा है, ये वाला। तो हम इस चीज़ को यहाँ पर लिख देते हैं कि कोण ए बी सी बड़ा है कोण, अब इतना मतलब 180 अंश में से क्यूसीबी को घटाएंगे तो इतना कोण बचेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं कि कोण ए सी बी, ठीक है, कोण ए बी सी बड़ा है कोण ए सी बी से, ठीक है। अब देखिए कोण ए बी सी मतलब इस कोण के सामने वाली भुजा क्या है, ए सी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ए सी भुजा बड़ी होगी कोण ए सी बी, है ना, बीच वाले कोण की बात हो रही है तो कोण सी के सामने वाली भुजा क्या है, ए बी, ठीक है। तो ए सी भुजा बड़ी होगी किससे, ए बी से, और आई होप हम लोगों को यही चीज़ प्रूफ करनी थी, ठीक है। ए सी भुजा बड़ी है ए बी से, यही चीज़ हमें प्रूफ करनी थी। देखिए दो लाइन का क्वेश्चन है ये, लेकिन समझने योग्य बात कहाँ पर है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर। ये स्टेप जिसको अच्छे से समझ में आ गई ना तो क्वेश्चन दो लाइन का है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। आई होप क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब थर्ड क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, ये भी बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। देखते हैं इसमें हमसे क्या पूछा गया है, ठीक है। आकृति में हमें इस क्वेश्चन में एक आकृति दी हुई है जो कि मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है। आकृति में कोण बी छोटा है कोण ए से, ठीक है। आकृति में कोण बी छोटा है कोण ए से, मतलब ये वाला कोण, कोण ए क्या है, बड़ा है, ठीक है। और कोण सी, ठीक है, कोण सी छोटा है कोण डी से, मतलब यहाँ पर कोण डी क्या है, बड़ा है इन दोनों कोणों में, ठीक है। तो दर्शाइए कि ए डी भुजा बी सी भुजा से छोटी है, ठीक है। फिर से समझिएगा, आकृति में हमें बोला गया है कि इन दोनों कोणों में कोण बी छोटा है और कोण ए बड़ा है, ठीक है, इन दोनों कोणों में। और यहाँ पर कोण डी और कोण सी में कोण सी छोटा है और कोण डी क्या है, बड़ा है। तो हमें यहाँ पर प्रूफ करना है कि ये जो ए डी भुजा है ये छोटी है बी सी भुजा से, ठीक है, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी है, ठीक है। तो हमें जो सिद्ध करना है उसे हम सबसे पहले लिख देते हैं। तो सिद्ध करना है। क्या सिद्ध करना है हमें? एडी भुजा छोटी है बीसी भुजा से, ये चीज़ हमें प्रूफ करनी है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ठीक है। अब कोण बी और कोण ए किस त्रिभुज में है? इस त्रिभुज में। यहाँ पर आप लोगों को पहले तो मैं बता दूं कि यहाँ पर दो त्रिभुज दिख रहे होंगे, एक तो ये वाला, एक तो ये वाला, ठीक है। तो त्रिभुज ओ ए बी में, ठीक है, त्रिभुज ओ ए बी में हम यहाँ पर लिख देते हैं त्रिभुज ओ ए बी में जो चीज़ हमें दिया हुआ है वो हम लिख देंगे कि कोण बी छोटा है कोण ए से, ठीक है। अब देखिए, ठीक है, हमें पता है अभी अभी हम लोगों ने प्रमेय में पढ़ा था कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी होती है, ठीक है। तो बड़ा कोण कौन सा है, कोण ए। तो कोण ए की सम्मुख भुजा क्या है, ओ बी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ओ बी, ये बड़ी होगी, ठीक है। कोण बी के सामने की भुजा कौन सी है, ए ओ से, ठीक है, ए ओ से, ठीक है। आई बात समझे, बहुत ही ज़्यादा आसान है, हमें जो दे रखा है ना वही चीज़ हमने लिख दी, ठीक है। त्रिभुज ओ ए बी में, मतलब इस त्रिभुज में हमें दे रखा था कि कोण बी छोटा है कोण ए से, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब हमें पता है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी, प्रमेय के अकॉर्डिंग। तो कोण ए यहाँ पर बड़ा है, तो कोण ए के सामने की भुजा क्या है, ओ बी, और कोण बी के सामने की भुजा क्या है, ए ओ, मतलब ओ बी भुजा यहाँ पर बड़ी होगी ए ओ भुजा से, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको दे देना है इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। अब सेम चीज़ हम यहाँ पर त्रिभुज ओ सी डी में करेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ त्रिभुज ओ सी डी में क्या दिया हुआ है हमें, कोण सी छोटा है कोण डी से, ठीक है। मतलब यहाँ पर कोण डी क्या है, बड़ा, और प्रमेय के अकॉर्डिंग हमें पता है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा क्या होती है, बड़ी होती है। तो कोण डी के सामने वाली भुजा क्या है, त्रिभुज ओ सी बी में, ठीक है, सिर्फ इस त्रिभुज की बात हो रही है। तो कोण डी की सम्मुख भुजा क्या है, ओ सी, तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ ओ सी भुजा बड़ी होगी, ठीक है। कोण सी के सामने की भुजा कौन सी है, ओ डी, तो हम यहाँ पर लिख देंगे ओ डी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कोण डी बड़ा है तो कोण डी के सामने की भुजा ओ सी बड़ी होगी किसकी तुलना में, ओ डी की तुलना में, या फिर हम कह दें कि ओ सी जो भुजा है वो ओ डी से बड़ी होगी। हम इसे दे देते हैं इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब देखिए हम यहाँ पर रीजन दे देते हैं, ठीक है, कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा बड़ी होती है, ठीक है। रीज़न दे देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। सेम चीज़ आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। यही लाइन आपको लिख देनी है कि बड़े कोण की सम्मुख भुजा भी क्या होती है, बड़ी होती है। अब हमें क्या करना है कि इक्वेशन नंबर फर्स्ट में इक्वेशन नंबर सेकंड को ऐड कर देना है या जोड़ देना है, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देती हूँ समीकरण एक धन दो करने पर, मतलब दोनों समीकरणों को जोड़ने पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा ए ओ धन ओ डी और यहाँ पर इस तरफ हो जाएगा ओ बी धन ओ सी। अब यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में देखिए ए ओ धन ओ डी है, ठीक है, ए ओ धन ओ डी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, हम इतने भाग में इतने भाग को जोड़ेंगे तो पूरा ए डी हो जाएगा या पूरी ए डी भुजा बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ए ओ धन ओ डी को हम क्या लिख सकते हैं, ए डी। तो चलिए मैं यहाँ पर लिख देती हूँ। और ओ बी धन ओ सी को हम क्या लिख सकते हैं, ठीक है, ओ बी मतलब इतने भाग धन ओ सी मतलब इतने भाग, दोनों को हम जोड़ेंगे तो ये पूरा बी सी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये पूरा बी सी, ठीक है। अब हम चेक कर लेते हैं जो कि हमें प्रूफ करना था, ठीक है। हमें यही चीज़ प्रूफ करनी थी कि ए डी भुजा छोटी है बी सी भुजा से। तो देखिए हमें यहाँ पर ए डी छोटा है बी सी से, यही चीज़ प्रूफ करनी थी, तो हमने बहुत ही ज़्यादा आसानी से इसे प्रूफ कर दिया, ठीक है। जो चीज़ हमें दे रखी थी, तो हमें पता है कि बड़े कोण के सामने की भुजा बड़ी होती, तो वही चीज़ हमने लिख दी और यहाँ पर इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे दिया पहले त्रिभुज में। सेकंड त्रिभुज में भी जो चीज़ हमें दी हुई थी तो हमने क्या किया, बड़े कोण के सामने की भुजा भी बड़ी होती, यही चीज़ यहाँ पर कर दी। अब ये दोनों समीकरणों को हमने क्या कर दिया, ऐड मतलब जोड़ दिया, ठीक है। तो हमें जो सिद्ध करना था कि एडी भुजा छोटी है बीसी से, ये बहुत ही आसानी से आ गया, ठीक है। आई होप इस एक्सरसाइज के question number first, question number second और क्वेश्चन नंबर थर्ड आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है। यदि video पसंद आई है तो video को लाइक ज़रूर करें और मेरे इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें। Thank you.